हाई फ्रेंड स्वागत हमारी यूट्यूब चनल कुगवित परी में और आज हम आपके लिए एक हैं सूरत की फेमस उसके लिए यह देखे मैंने बाउल लिया हुआ है और अब हम इसमें डालेंगे चार बड़े चमच कोको पावडर आप जितनी अच्छी कंपनी करेंगे उतना ही अच्छा कलर और ओर उतनी अच्छी थिकनेस आएगे हमारे कोको कोल डिंग में और इसके साथ हम लेंगे और हमको चार बड़े चमच लेना है जिससे की ठीकनेस बहुत अच्छी आएगी और बहुत अच्छा टेस्ट भी आएगा और दम फ्लापी और बहुत टेस्टी बनेगा इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे अच्छे से जिसले कैस मानों के डीकनें और स्टेस्टर की अच्छे से मिक्स कर लेंगे वरूरत की बहुत भुशित टेस्टे और बहूँत धहुत टेस्टी आप ये देखी हमारा एकदम पढ़ियां सा घूल बन के ह३ा है मैं अध्य हूं 0 थिस दोस्तों dif चुरत की पहुत डिस है और बहुत फलप्य और बोहुत एमई बनती है बहुत टेस्टी भी लगती है और चलते हैं नेक्स प्रोसेस की तरफ यह देखिए हमारा एक गम बढ़ियां सा गोल बनके रडी हो चुका है तो चलते हैं नेक्स प्रोसेस की तरफ और यह देखिए मैंने कढ़ाई लिया हुआ है और इसमें और यह देखिए मैंने 200 वारा मिल्क लिया हुआ है दोस्तों और इसको हम कड़ाई मास डालके इसको गोयल कर लेते हैं इस तरीके से और यह देखें दोस्तों हमको 可नळ ज्यादा इसको दूद हमारा पहले से हमने पका कर लिया उब लिया होए Ар और इसको हमको Episode hash gonna क्योंespère और हमने कोको पाउडर का घोल बनाया है उसको धीरे-धीरे एड कर देना है इस तरीके से देखिए और इसको अच्छे से आशे ही चलाते रहना है ताकि अच्छे सी ठीकने साजा एक बढ़ियां सी और इसको धीमी आज में ही पकाना है थोड़ा सा इसको हम और पका लेंगे औ और ये देखें दोस्तो हमारे इसमें बॉयल आ रहा है अच्छे से और ये हमने एक पैकट चोकलेट लिया है इसको भी हम इसमें आड़ कर देते हैं जिससे की कलर और पेस्ट बहुत अच्छा आएगा और इसको मिल्ट होने तक हम अच्छे से इसको पका लेते हैं और दोस्तों चोको पाउडर जो होता हो थोड़ा सा कड़वा होता है तो अब हम इसमें चीनी आड़ कर देंगे चीनी हमको थोड़ी सी ज्यादा आड़ करने है दूज के कॉड़िंग क्योंकि यह देखें तीन चमच हम 5-6 चमच आड़ करेंगे चीनी को मिल्ट कर लेते हैं और ये देखे हमारी चीनी भी मिल्ट हो गई और हमारी चॉकलेट भी मिल्ट हो गई अच्छे से तब हम गैस को बंद कर देते हैं और इसको हम बाउल में निकाल लेते हैं और अब हम इसको बावल में पलट लेते हैं इस तरीके से ये देखें और इसको हमको रूम टमप्रेचर पे लाना है पहले और ये देखें दोस्तो हमारे 30 मिनिट हो चुके हैं इसको मैंने फ्रीज में रख दिया था एकदम बहुत पढ़िया सा ठंडा हो गया हमारा और दुकानों में मिल जाएगा आसानी से अब हम इस से इस तरीके से हम डिक्रेट कर देते हैं और इसी तरीके से हम इस ग्लास को भी कर देते हैं यह देखें मैंने इसको बाउल पे निकाल लिया है और अब हम इसको रूम ट्रम प्रिचर पे लाके फिर हम इसको नेक्स प्रोसेस पे लाते हैं और यह देखें मैंने ग्लास को डेक्रोट कर दिया इस तरीके से और अब हम क्योंकि हम Coco cold बना रहे हैं इसलिए हमको इसमें ice cube डाल नहीं है देखे मैंने 4-5 ice cube डाल दिये हैं और इसमें भी हम इसी तरीके से डाल देंगे और ये देखे अब इसमें हम chocolate drink डाल देते हैं जो हमने बनाया है ये देखे एकदम बढ़ियां सा फ्लॉपी कितना बड़िया बन के रेडी हुआ है और हम इसको भी भर देते हैं इसी तरीके से और ये देखिए हम इसके उपर हम आइस्क्रीम डाल देते हैं इस तरीके से और हम इसमें भी इसी तरीके से डाल देते हैं थोड़ी सी आइस्क्रीम हमारा और हम इसी तरीके से इसमें थोड़ा सा क्रस्ट किया हुआ चॉकलेट डाल देंगे यह देखे इस तरीके से दोस्तों देख कितना खुबसूरत लग रहा है हमारा कोल्ड कोको ड्रिंक और एकदम बढ़ियां सा हमारा फ्लॉपी बन के रेडी हो चुका है सूरत की फेमस डिस इस तरीके से हम इसमें थोड़ा सा और डेकरेट कर देते हैं कोल्ड कोको ड्रिंक यह देखे और यह देखे दोस्तों सूरत की फेमस ड्रिंक हमारी बन के रेडी हो चुकी है cold coco drink तो दोस्तो आप भी हमारी recipe को अब आप अपने घरों में ट्रै करें और हमारी recipe कैसी लगती प्लीज हमको comment करके जरूर वताएं और दोसनों आप इसको अपने भी घर में बनाएं और enjoy करें और फिर मुझे taste करके बताएं कि कैसा लगा आपको मेरा cold coco को और अगर मेरा कोल्ड को अच्छा लगाओ तो मेरे वीडियो को लाइक और सुस्क्राइब करें मेरे चैनल को और वेल आइकान भी होती उसको भी प्रस करें ताकि मेरी नेक्स्ट आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंचे थैंक यू थैंक यू फॉर वाचिंग करते हैं